हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND versus SL dream11 stats plus info, यानी कि इंडिया और श्रीलंका की वीडियो कवर कर रहे हैं हम। यहाँ पे ओडीआई मैच वन है, one day international series start हो रही है और हमारी सीरीज तो चली रही है रेगुलर वीडियोस की। अभी आपके लिए एस ए टी ट्वेंटी का वीडियो भी मुझे प्रिपेयर करना है और कल का बिग बैश का वीडियो भी, और कोशिश रहेगी बांग्लादेश प्रीमियर लीग की वीडियो भी। तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो जल्दी से, घंटी बजी जिंगल जिंगल भी कर दो, यानी नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दो, ठीक है। अभी आपको ये बताऊंगा, हमारे टेलीग्राम में 2,14,000 लोग जुड़ चुके हैं। यदि आप उसमें नहीं आते तो जल्दी जाओ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पे पड़ा हुआ है लिंक, जल्दी से जाके आपने ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम में। ये वीडियो आप फुल देखना, आपको इन डेप्थ नॉलेज मिल जाएगी इस मैच की। मैंने बहुत स्टैट्स इंक्लूड किए हैं, रिसेंट फॉर्म इंक्लूड करी है, मैंने इसमें यह भी डाला है कि किस प्लेयर ने कितने बोल्ड किए, कितने एलबीडब्ल्यू, ताकि आप बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज से भी अच्छे से फायदा उठा सको। ये मैंने लिया आपका एक मिनट भी नहीं, पचपन सेकंड, लेकिन अब हम कर रहे हैं आगे की बात। वेन्यू रहेगा बरसपारा क्रिकेट स्टेडियम, गुवाहाटी का स्टेडियम, इसको असम क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। बहुत अच्छा बल्लेबाजी सरफेस है यहाँ पे। जब एक मात्र जो वनडे हुआ है खेला गया था, इंडिया ने 322 का स्कोर जो वेस्ट इंडीज़ के द्वारा सेट किया गया था उसको इजीली चेस कर लिया था बयालीस ओवर में। और आपको बता दूं ये वही मैच है जिसमें ऋषभ पंत ने डेब्यू करी थी और हम उनके लिए कामना करते हैं कि वो उनकी हेल्थ जल्दी ठीक हो जाए। जिसको नहीं पता अभी Rishabh Pant met with an accident, तो we all hope, forecast family hopes कि वो ठीक हो जाए। ऋषभ भाई जल्दी से ठीक हो जाए, यही हमारी दुआ है और बेस्ट से बेस्ट विशेष जा रही है फोरकास्ट फैमिली के थ्रू ऋषभ पंत को, होपफुली वो जल्दी ठीक हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ कुछ डोमेस्टिक मैचेस ज़रूर हुए हैं इस ग्राउंड पे, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसके बावजूद मैं एक फ्रेश सरफेस एक्सपेक्ट करूँ। अगर तो यूज्ड रहे, जो कि कुछ डोमेस्टिक मैचेस में रिसेंटली हुआ है इंडिया के डोमेस्टिक मैचेस में, नॉट एग्जैक्टली इंडिया, रणजी आपको पता है, सैयद मुश्ताक अली, ये सब टूर्नामेंट चलते हैं, तो इनमें कुछ मैचेस में ये ग्राउंड यूज़ हुआ है। लेकिन आपको ये चीज़ समझनी होगी कि मैं फ्रेश सरफेस देखते हुए बल्लेबाजी समझ रहा हूँ अच्छी होगी, अनलेस कुछ ऐसा होता है कि भाई बहुत ही लगने लगा कि यार विकेट कमज़ोर लग रही है, यूज्ड लग रही है, तो हम स्पिनर टीम में बढ़ाएंगे और आपको इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पे मैं दे दूंगा। अभी वनडे मैच की हम बात करने वाले हैं। ओनली ओडीआई जो हेयर हुआ है, मैंने बताया इंडिया ने कैसे चेस किया था, उसमें दस विकेटें गई थी, चार फास्ट को, छः स्पिन को, स्पिन आया था तब भी गेम में। रोहित ने उस मैच में एक सौ बावन नबाद किए थे, विराट कोहली ने एक सौ चालीस और युजवेंद्र चहल ने यहाँ पे तीन विकेट निकाले थे, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। ये वही मैच का स्टैट्स है, मैं इंटरनेशनल मैचेस में ये ज़रूर बताता हूँ। एवरेज रन्स पर विकेट, एक विकेट के लिए चौंसठ यहाँ पे रन्स बने थे। आप इस मैच को ही देख लो यार, ये वही मैच है क्योंकि एक ही मैच यहाँ पे हुआ। टोटल कितने, तीन सौ बाईस, तीन सौ छब्बीस हुए, छः सौ अड़तालीस रन और दस विकेट गई, इसको डिवाइड कर दिया, चौंसठ पॉइंट एट बना। यही डेटा मैं आपको देता हूँ। ये मैंने आपको इजीली कैलकुलेट भी करके दिखा दिया क्योंकि एक ही मैच का है, अदरवाइज मैं सारा कैलकुलेट करके यहाँ डाल देता हूँ, ठीक है। एवरेज रन्स पर ओवर सेवन पॉइंट जीरो थ्री, एक ओवर में लगभग इतने रन बन रहे थे। एवरेज स्कोर बल्लेबाजी करते हुए फर्स्ट यही है यार तीन सौ बाईस, क्योंकि एक ही मैच हुआ है। इस वेन्यू पे वही स्टैट जो बताया, रोहित एक सौ बावन।
विराट 140 एवरेज क्यों नहीं है? क्योंकि नॉट आउट गए थे Rohit Sharma, not out is never an average, ठीक है। विराट कोहली 140 की एवरेज, दोनों का शतक दिखा। यूजी चहल तीन विकेट, मोहम्मद शमी के इस वेन्यू पे दो विकेट, तो वो भी मुझे एडली यहाँ लिखना चाहिए था, बट यहाँ पे आ गया, नो वरीज। बात करते हैं हेड टू हेड की। एक सौ बासठ मैच खेल चुकी है इंडिया और श्रीलंका आपस में। 93 टाइम्स इंडिया जीता, 57 टाइम्स श्रीलंका, नो रिजल्ट गए 12 बारी। विराट कोहली इसमें किंग कोहली की तरह सैंतालीस मैच में 2000 से ऊपर रन किए रखे हैं, 60 एवरेज, 19 टाइम उन्होंने 50 क्रॉस करी है, यानी कि 46 इनिंग्स में उन्नीस बार उनकी 50 क्रॉस हुई है, जिसमें 11 शतक भी हैं। 19 कैसे, 8 और 11 कितने हुए, 19, ठीक है। रोहित शर्मा ने भी अच्छा किया है, he scored 50 11 times in 45 innings which is also commendable, और रन्स काफी है, 46 की एवरेज है। श्रेयस अय्यर तीन मैच में एक सौ बासठ, श्रीलंका को बहुत श्रेयस अय्यर अच्छे से खेलते हैं, टी ट्वेंटी हो वनडे हो, श्रेयस अय्यर ने हमेशा अच्छा खेला है। सिंस ये ओडीआई मैच है, यहाँ पे मैंने ओडीआई के हेड टू हेड बताए हैं। के एल राहुल पांच मैच में वन थर्टी नाइन, एक इनका शतक, बाकी श्रीलंका पड़ा इन पे घातक, ठीक है। सूर्य कुमार यादव तीन मैच एक सौ चौबीस, वन हाफ सेंचुरी है। बॉलिंग में बुमराह इंजर्ड हो गए अनफॉर्चुनेटली, तो मतलब नहीं है बात करने का। अक्षर नौ मैच सत्रह विकेट है, अक्षर ने अपने करियर में ज़्यादा विकेट नहीं ली ओडीआई में, फाइव हंड्रेड पचपन के करीब विकेट है, सत्रह तो श्रीलंका के आ गई हैं भाई, ठीक है। यूजी चहल सोलह, हार्दिक ग्यारह और कुलदीप सात मैच में नौ विकेट। पिछला हेड टू हेड जो हुआ इंडिया श्रीलंका में, श्रीलंका ने मारी बाजी तीन विकेट से। अविष्का फर्नांडो ने उस मैच में 76 किए, भानुका राजापक्सा 65, सूर्य चालीस, अकीला धनंजय तीन wicket, Praveen Jayawickrama left arm orthodox spinner है तीन विकेट, चमीरा दो विकेट। ये बॉलर्स अवेलेबल नहीं है, बट मैंने आपको बता दिया ताकि आपको पता रहे कि किसने तंग किया था इंडिया को। तो फॉर्म मैंने लिखी है सबकी, लेकिन मैंने ओडीआई की रिसेंट फॉर्म डाली है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे सूर्य कुमार यादव की मोस्ट रिसेंट इनिंग्स कौन सी रही है, शतकीय इनिंग्स रही है टी ट्वेंटी में, लेकिन यहाँ पे मैंने ओडीआई की रिसेंट फॉर्म डाली है, ये ओडीआई फॉर्मेट का मैच है, ठीक है। तो वनडे की ही मैंने यहाँ पे रिसेंट फॉर्म रखी है सबकी। फिर भी अगर आप मुझसे पूछते रहोगे, मैं आपको पूछते तो आप रह नहीं सकते वीडियो में, लेकिन मैं समझूंगा आप पूछ रहे हो, साथ साथ बताता जाऊंगा। So K L Rahul has been in okay form, 73 उनका जरूर आया, इफ आई एम राइट ये न्यूजीलैंड के सामने था। बाकी के एल राहुल का उतना अच्छा स्कोर नहीं आया एक सेवेंटी थ्री और फोर्टी नाइन को छोड़ के। इस साइन का क्या मतलब है पीयूष भाई, जो ये के एल राहुल के आगे लगा हुआ है, ये के एल राहुल ही नहीं श्रेयस अय्यर में भी आपको दिखेगा। इसका मतलब इस मैच में ये खेले मगर बल्लेबाजी ही नहीं आई। कई बार ऐसा भी तो हुआ होगा ना, थ्री डाउन अगर के एल राहुल वनडे में आ रहे हैं, इंडिया की वन डाउन ही ने ही चेस कर दिया पूरा स्कोर, तो उस केस में के एल राहुल को बल्लेबाजी नहीं मिल पाई थी। किशन मोस्ट रिसेंट मैच 210, बट शायद ये मैच में मिस करेंगे, जो कि अभी तक न्यूज़ आ रही है। बाकी तिरानवे भी आया है, 50 भी आया है। तो ये भाई एक अगर इनकी इनिंग देखो, एक मैच फ्लॉप अगले मैच हिट, एक मैच फ्लॉप अगले मैच हिट, एक मैच फ्लॉप अगले मैच तो भैया ज़्यादा ही हिट हो गए, 210 मार बैठे, ठीक है। रोहित 51, 27, 17, 0, 76, 13, दो अच्छी इनिंग्स आई हैं काफ़ी। विराट 113, एक ही अच्छी नॉक है, बट टी ट्वेंटीज़ में जब रेगुलर खेले थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अच्छी फॉर्म दिखाई थी। शुभमन गिल की फॉर्म अच्छी है, 3 आप कह सकते हो रेगुलर अच्छी इनिंग्स आई थी, उससे पहले 130। हालांकि आपको बता दूं कि यहाँ पे सूर्य कुमार यादव वनडे में थोड़ा प्रॉब्लम रहा है, ठीक है। हालांकि एक, एक आधी इनिंग्स अच्छी भी आई है। हार्दिक का पिछला मैच 71 प्लस 4 विकेट, 29 प्लस 2 विकेट, तो ये भी अच्छा कर रहे हैं भाई।
अक्षर देखोगे twenty plus two wicket, fifty six plus zero wicket, one run plus two wicket. Washington सैंतीस प्लस एक विकेट और ग्यारह प्लस तीन विकेट, उन्नीस प्लस तीन विकेट। तो अच्छी परफॉर्मेंसेज आई है भारत के ऑलराउंडर्स से भी, ठीक है। बाकी सबका भी आप ऐसे देख सकते हो। यूसी चहल पिछले छह मैचेस में zero four one two three four wicket, ठीक है। Mohammed Shami zero one three one three one four three, अच्छा किया मोहम्मद शमी ने भी। सिराज ने भी अच्छा किया, one two three two three zero one one wicket, ठीक है। उमरान चार वनडे खेले, two two one two wicket. Arshdeep दो ही खेले, zero zero wicket. Bumrah injured हो गए हैं, बात करने का मतलब नहीं है, ठीक है। सो मैं इंडिया के प्रोबेबल इलेवन पे आ जाता हूँ। जो न्यूज़ निकल के आ रही है, रोहित ने ऑल बट कंफर्म कर दिया है कि वो ओपनिंग करेंगे शुभमन गिल के साथ। इट सीम्स लाइक कि ईशान किशन बाहर बैठेंगे और के एल राहुल को विकेट कीपिंग करवाई जाएगी। विराट कोहली नंबर थ्री पे आएंगे ऑब्वियसली, लेकिन सूर्य और श्रेयस में से कोई एक खेलेगा। देखो खेलना तो बनता सूर्य का है, बट श्रेयस ने ना कुछ गलत नहीं किया, बट अब क्या करें, नंबर चार का स्लॉट एक ही है तो वहाँ पे सूर्य का लॉजिक बन रहा है। हालांकि तीन टी ट्वेंटी खेलने के बाद अगर भारत रेस्ट देना चाहे देकर श्रेयस को खिला सकती है। नंबर छः पे हार्दिक है, अक्षर सात पे, आठ पे मोहम्मद शमी, यूजी चहल, उमरान मलिक, अर्शदीप। टीम चाहे वॉशिंगटन सुंदर को भी खिला सकती है, बाकी अब टीम के ऊपर है। अक्षर इतना अच्छा खेल रहे हैं कि शायद एक और ऑलराउंडर की अभी ज़रूरत ना पड़े हार्दिक और अक्षर के साथ, ठीक है। So these are the team I think की विल प्ले. इसमें सिराज और अर्शदीप में से कोई एक खेलेगा। लेफ्ट आर्मर की अगर जरूरत लगे तो अर्शदीप, या फिर ये भी हो सकता है कि उमरान की जगह सिराज खेल रहे हो, उमरान शायद बाहर बैठ दें। तो लेट्स सी कि कौन खेलता है। बेसिकली इन चार पेसर्स में से कोई एक को बाहर बैठना पड़ेगा, ठीक है। अब इंडिया के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख रहे हो, हर एक प्लेयर का फुल रिकॉर्ड है, इनके करियर का वनडे रिकॉर्ड है। कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं मान लो कि जो नहीं खेले अगर, तो उनका रिकॉर्ड मैं अलग लिखता हूँ, हालांकि ये सभी खेल रखे हैं तो आपको मुश्किल नहीं आएगी। सो, विराट का यह रिकॉर्ड कमेंडेबल है, 57 की एवरेज, ईशान किशन 53 की एवरेज, राहुल 44 की average, which is phenomenal. Rohit और विराट तो यार आपको पता है एकमात्र मात्र से ज़्यादा अच्छा होगा, सिंगल हैंडेडली भी अपनी टीम्स को जिता सकते हैं। सो विराट और रोहित तो कैपेबल प्लेयर्स है ही। श्रेयस अय्यर 48, इनफैक्ट यार इंडिया में बल्लेबाजों की कमी नहीं है, सीधा एवरेज सबसे कम सूर्य कुमार यादव की और वो पिछले टी ट्वेंटी में शतक लगा के आ रहे हैं। सो, सबको ही आप समझोगे कि इंपॉर्टेंट प्लेयर है, but you can not take it all. This is why you are watching the video. हम बात करेंगे किसको हम बेहतर मान सकते हैं इस मैच के लिए, ठीक है। But what I feel is Virat and Rohit are the mainstays of Indian कह सकते हो कि बल्लेबाजी, बट रोहित का थोड़ा सा फॉर्म खराब रहा है अदर फॉर्मेट्स में, नॉट इन वनडे, ठीक है। सो हार्दिक है इंपॉर्टेंट रहेंगे, तैंतीस का एवरेज है, विकेट्स निकाल लेते हैं। अक्षर का सेम है, उन्नीस बीस का एवरेज, विकेट्स निकाल लेते हैं। बॉलिंग में मोहम्मद शमी बहुत फिनोमिनल रिकॉर्ड है, काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी है इन्होंने। Jasprit Bumrah is injured, Kuldeep Yadav काफ़ी अच्छे हैं, Yuzi Chahal is phenomenal, Mohammed Siraj अच्छा कर रहे हैं, Umran Malik, Arshdeep early days, but let's see कि किसको मौका मिलता है। Bowled LBW percentage, so bowled LBW percentage signifies कि अगर एक बंदे ने सैंतालीस परसेंट मैंने लिखा हुआ है विकेट बोल्ड एलबीडब्ल्यू में ली है, तो मतलब वो आपको तैंतीस पॉइंट दे रहा है, सैंतालीस परसेंट ऑफ द टाइम वो विकेट ले रहा है।
अदरवाइज वो 25 पर पॉइंट देगा। बोल्ड एलबीडब्ल्यू नहीं है, कैच विकेट है तो 25 पॉइंट। सिराज 41, शमी 36, यूजी चहल 33, हार्दिक 11, 7 आउट ऑफ 63 विकेट्स जो इनकी है एलबीडब्ल्यू प्लस बोल्ड है। तो अगर आप 7 को डिवाइड करोगे तिरसठ से और मल्टीप्लाई करोगे 100 से तो यही निकल के आएगा। टोटल विकेट मैंने आपको कितनी बताई, 63। यहाँ पे चेक कर लेते हैं, हार्दिक पांड्या 63 विकेट है, मैंने आपको बताया है यहाँ पे। सो वेरीफाई करके दिखा रहा हूँ how I calculate the bowled LBW percentage, ताकि आपको यकीन रहे कि हर स्टैट आपके लिए बारीकी से निकाला गया है। बाकी श्रीलंका की अगर मैं बात करूँ, बहुत आप कह सकते हो इंप्रूव टीम है अंडर दसुन शनाका। पिछले साल में काफ़ी अच्छा ये एशिया कप को विन करके आई, चाहे फॉर्मेट टी ट्वेंटी था, but they have been phenomenal to say the least, because एक बहुत गलत फेज से आई है। जयवर्धने, संगकारा, मुरली बहुत जल्दी सब रिटायर हो गए, यहाँ दिलशान भी। सो कहीं ना कहीं स्ट्रगल आया, बट एक कह सकते हो ट्रांजिशन फेज था, अब बेहतर कर रहे हैं। Kusal Mendis has been in good form, 67 87 आया। देन समरा विक्रमा 54 35 42 पिछले कुछ वनडे मैचेस में। शनाका 43 16, पथुम निसंका 35 85 137, तो तीन अच्छी इनिंग्स आई है। चरित 83, क्या इनिंग्स थी अगर आपको याद हो, I think this is against Afghanistan, very good innings, ठीक है। और 110 भी आया। अविष्का फर्नांडो 118 76 50 33, चार अच्छी इनिंग्स आई है। अशन मंदारा 55 और 50, ठीक है। तो सबने अच्छी ओडीडी या ओडीआई इनिंग्स खेल रखी हैं, बट आप एक बार गो थ्रू करोगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा कि जो इनके मेन प्लेयर्स हैं और जो इनफैक्ट इनफॉर्म प्लेयर्स हैं वो आपको दिखेंगे। पथुम निसंका इन वनडे की बात हो रही है, टी ट्वेंटी की नहीं। वैसे तो असलंका ने भी अच्छा किया है और यहाँ पे इवन अविष्का, बट ये बहुत टाइम पहले की बात है, अविष्का उसके बाद इंजर्ड हो गए थे, बाहर हो गए थे उसके बाद, ठीक है। बॉलिंग में आप कह सकते हो कसुन रजीता ने अच्छा किया है पिछले कुछ मैचेस में, 3 3 1 1 2 1 विकेट। दिलशान मधुशंका ने भी ठीक किया, लेकिन ये टी ट्वेंटी का मैचअप्स है, बिकॉज टी ट्वेंटी का रिसेंट फॉर्म है, बिकॉज वनडे खेले नहीं है। बाकी यहाँ पे अब हम चलते हैं आगे श्रीलंका की 11, मुझे लगता है काफ़ी हद तक यही 11 होनी चाहिए। एक चेंज जो पॉसिबल है, नंबर 8 पे करुणा रत्ने की जगह मे बी दुनित वेल्लालागे, अगर उनको लगता है एक स्पिनर और चाहिए। Kusal Mendis Nissanka opening, Avishka number 3, Dhananjaya number 4, then Asalanka, Dasun Shanaka, Wanindu Hasaranga. Again I repeat, Karunaratne अगर फास्ट बॉलर चाहिए, अदरवाइज दुनित वेल्लालागे, देन तीक्षणा, रजिता और मधुशंका। मधुशंका ने काफ़ी अच्छा किया, left arm medium fast bowler हैं, अगर आपको रिसेंटली याद हो टी ट्वेंटीज़ में। और इंडिया को एक लेफ्ट आर्मर हमेशा दिक्कत करता है, रोहित को देख लो, करियर में कई बार शिकार हुए हैं लेफ्ट आर्मर का, same goes for Virat Kohli. This is why probably Sri Lanka एक लेफ्ट आर्मर को जरूर खिलाए in the form of Dilshan Madushanka, ठीक है। अब श्रीलंका के फुल स्टैट्स पर इन्फो देख रहे हो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड इसमें लिखा गया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैंने सबका रिकॉर्ड लिखा है, दिस इज इंपॉर्टेंट बिकॉज इसमें आप कंपैरिजन भी कर सकते हो साथ के साथ। तो शंका का मुझे टी ट्वेंटी रिकॉर्ड लिखना पड़ा due to lack of one day matches, बाकी सबका वनडे रिकॉर्ड है। सो अगर आप देखोगे एवरेज वाइज चरित असलंका इनके नंबर 1 प्लेयर हैं, साथ में इनका साथ निभा रहे हैं अच्छी एवरेज में अशन बंदारा, बट अभी अशन बंदारा को मैं ज़्यादा सिलेक्टिव भी नहीं आपको बोलूँगा कि हो जाओ उनके लिए। Nissanka has been good definitely, 20 match में एक सेंचुरी, 4 हाफ सेंचुरीज हैं और पिछले 6 मैचेस में इनमें से 3 बार 50 प्लस क्रॉस हुआ है, शतक भी इनका तभी के टाइम का 130 के करीब। बाकी यहाँ पे दसुन शनाका डेफिनेटली अच्छे हैं, stats are not justifying his talent, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। ऑलराउंडर्स भी अच्छे हैं, particularly Wanindu Hasaranga as bowling allrounder आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया हैं। धनंजय सिल्वा डिसेंट, चमिका करुणारत्ना भी डिसेंट हैं, ठीक है। अब हम अगर आए बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज पे तो आपको यहाँ पे वनिंदु हसरंगा की डोमिनेंस दिखेगी, 58.9% विकेट्स इनकी बोल्ड या एलबीडब्ल्यू हैं। तो जहां आपके सामने वाला प्लेयर शायद से मान लो कि लेट से वो रजीता को लेके आया जिनका सिर्फ 17.6% बोल्ड एलबीडब्ल्यू होता है, 25 पॉइंट, और आप तीक्षणा को लेके गए, दोनों ने आउट किया एक एक, लेकिन तीक्षणा का बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज की वजह से मान लो उन्होंने 33 वाली विकेट ली बोल्ड या एलबीडब्ल्यू और रजीता ने 25 वाली, आप 8 पॉइंट से मैच जीत सकते हो। सो ये एक परसेंटेज का फ़ायदा होता है। हालांकि Rajitha has been in great form, मैं उनको ही पिक करने वाला हूँ, but still my duty to tell you. Chamika Karunaratne 50 यहाँ पे percentage, I was surprise to see 50% wickets इनकी किसमें हैं, इनकी बोल्ड एलबीडब्ल्यू। मैं दिखा भी देता हूँ कैसे, इनकी करियर में 16 विकेटें हैं, आप वेरीफाई करना चाहेंगे ये आपको दिख रहा है ऊपर 16, ये आपको दिख जाएगा। 16 में से आपको क्या देखने को बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, 6 इन्होंने किए हैं बोल्ड, 2 इन्होंने किए हैं एलबीडब्ल्यू, टोटल हो गए 8। 8 को डिवाइड बाय 16 किया, ये आया 50 परसेंटेज, ठीक है। ऐसे करके सबकी परसेंटेज निकाली गई है, आप रीड कर सकते हो, जितनी परसेंटेज ज़्यादा उतना प्लेयर का फ़ायदा। प्लेयर मैचअप्स की बात करते हैं, ठीक है। रोहित शर्मा, देखो यार इनमें से कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं पर्टिकुलरली जो श्रीलंका के बल्लेबाज हैं, ये टी ट्वेंटी ही खेले हैं इंडिया के बॉलर्स के आगे, तो मैचअप मैंने कहीं जगह टी ट्वेंटी के लिखे हैं तो वो मैंने मेंशन कर दिया है, अदरवाइज मेंशन कुछ नहीं है तो वो वनडे के मैचअप हैं। सो वनिंदु हसरंगा ने वनडे और टी ट्वेंटी दोनों में बॉलिंग किया रोहित को, never has he dismissed Rohit Sharma. Let's see कि इसके बाद मैं कभी बोल पाऊंगा क्या हसरंगा इस मैच में तंग कर सकते हैं रोहित को, ये देखना होगा हमें, ठीक है। कसुन रजीता ने एक बार आउट किया टी ट्वेंटी में भी, एक बार वनडे में भी, बाकी नॉर्मल लहीरू कुमारा ने एक बार, करुणारत्ने ने एक बार टी ट्वेंटी में रोहित को आउट किया। बेसिकली कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं दिख रही, इंटरेस्टिंग रहेगा, लेकिन मैचअप इनका लेफ्ट आर्मर मधुशंका के सामने, यहाँ पे नंबर्स में नहीं बात हो रही, आइडियली बात हो रही है। शुभमन गिल आउट हुए हैं तीक्षणा के आगे, कसुन रजीता के आगे, हसरंगा के आगे। ये रिसेंट टी ट्वेंटी सीरीज के ही मैचअप्स आपको दिख रहे हैं। Virat Kohli normal as normal as always, ठीक है। K L Rahul normal, but Theekshana और हसरंगा ने टी ट्वेंटी में इनका शिकार किया है। हार्दिक पांड्या एक बार टी ट्वेंटी, तीन बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे में शनाका पे आउट हुए हैं। बाकियों में देखोगे टी ट्वेंटी में रजीता, मधुशंका, करुणारत्ने पे आउट हो रखे हैं। Surya Kumar Yadav as normal as is gets, ठीक है। ईशान किशन एक बार रजीता के आगे, श्रेयस अय्यर एक बार टी ट्वेंटी में हसरंगा के आगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे आपको बता देता हूँ श्रीलंका के मैचअप्स में जसप्रीत बुमराह जहां जहां आपको दिखे इग्नोर करना, पहले कोई न्यूज़ नहीं थी कि वो खेलेंगे नहीं because he was in the squad, but अब न्यूज़ आई है कि वो नहीं खेलेंगे, इसलिए आपको बुमराह को ध्यान में नहीं रखना। यूजी चहल ने मेंडिस को एक बार आउट किया है, अक्षर ने एक बार आउट किया है रिसेंटली टी ट्वेंटी में भी, उससे पहले वनडे में, ठीक है। तो ये स्पिनर्स के आगे थोड़ा सा मेंडिस तंग रहे हैं भारत के, पेसर्स को बढ़िया खेले हैं और यही इनकी स्ट्रेंथ भी है कुशाल मेंडिस की, पेस भी अच्छा खेलते हैं, स्पिन भी, बट पेस पे फिर भी ज़्यादा अच्छा खेलते हैं। अविष्का फर्नांडो चहल पे एक बार, हार्दिक पे एक बार वनडे में और टी ट्वेंटी में पिछला ही मैच पहली गेंद हार्दिक की अविष्का को आउट था, ठीक है।
हार्दिक की ने जो पहली गेंद अविष्का को डाली थी, मैच की पहली गेंद या इनिंग्स की पहली गेंद नहीं, ठीक है। कुलदीप यादव भी ठीक ठाक बॉलिंग करे हैं, हालांकि रोक के रखा अविष्का को, बट ये वनडे के मैचअप हैं। असलंका तीन बार आउट हुए हैं यूजी पे, लेकिन टी ट्वेंटी में। हार्दिक ने एक बार ये जहां प्लस करके लिखे ना, प्लस थ्री विकेट, ये वनडे के आगे, ये टी ट्वेंटी का हो जाता है। उमरान ने दो बार टी ट्वेंटी में आउट किया असलंका को, हार्दिक ने एक बार वनडे में। धनंजय का एकदम नॉर्मल है, दसुन शनाका यूजी पे दो बार आउट है। उमरान और अर्शदीप ने इस सीरीज में आउट किया है दसुन शनाका को, जो टी ट्वेंटी की थी। और इवन की सिराज के आगे कुछ आपको टी ट्वेंटी के मैचअप देखने को मिल रहा है, बट नॉर्मल है। बेसिकली एक बार हार्दिक ने करुणारत्ने को टी ट्वेंटी में आउट किया, आई थिंक ये लास्ट पिछला ही मैच है, ठीक है, जो टी ट्वेंटी मैच थ्री था। बाकी पथुम निसंका अक्सर पे और यूजी चहल पे आउट हुए हैं टी ट्वेंटी में, वनडे में इंडिया के सामने कुछ खास खेले नहीं। दोस्तों बात करेंगे आपकी और मेरी फेवरेट एप्लीकेशन Exchange22 पे। एक्सचेंज नहीं किया तो भैया क्या किया? What is Exchange22? Exchange22 एक स्टॉक मार्केट की तरह एप्लीकेशन है, बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन, फैंटेसी से ज़्यादा मुझे पसंद है। एक तरह की फैंटेसी ही है, बट ये आपको फैंटेसी अपनी ग्यारह लोगों की टीम बनाने में भी हेल्प कर सकती है। बहुत बार आप दो प्लेयर में कंफ्यूज होते हैं, लेकिन जिसका बाय रेट ज़्यादा हो, मतलब उससे ज़्यादा आप उम्मीद कर सकते हो पॉइंट्स की। एक जनरल मैं आपको ये कह सकता हूँ कि this is set by experts जो रेट्स हैं, तो आप समझ पाओगे देख के। अब देखो, आपको जो लगता है प्लेयर अच्छा करेगा उसको बाय करना है, जो लगता है खराब करेगा उसको सेल करना है। फॉर द टाइमिंग मैंने सेल किया हुआ है दिलशान मधुशंका को फोर्टी पे। मान लो दिलशान मधुशंका ने एक विकेट लिया तो मुझे पंद्रह का फायदा हो जाएगा। मान लो जीरो विकेट लिए मुझे चालीस का फायदा हो जाएगा। मान लो दो विकेट लिए मुझे दस का नुकसान, मान लो तीन विकेट मुझे पैंतीस का नुकसान। तो जितने ज़्यादा पॉइंट ये देते जाएंगे उतना मेरा नुकसान होगा, और अगर ये चालीस से कम पॉइंट देंगे उतना मेरा फायदा होगा। ये बेसिक सा हिसाब है। मैंने इस Exchange22 पे पूरी प्लेलिस्ट तैयार कर रखी है, आप देख सकते हो video, one of my favourite applications. जो आता है खुश होके जाता है, जाता ही नहीं है इनफैक्ट, खुश होके रहता है मुझे कहना चाहिए। सो यहाँ पे बहुत आपको ऐसे प्लेयर्स मिलेंगे, लेकिन मैंने अभी केवल और केवल दिलशान मधुशंका को सेल किया फोर्टी में। अब इसका एक सीरीज मोड भी है, ये तो पर मैच मोड था, हम एक बार ट्रेडिंग सीरीज वाइज पे चलते हैं, जहाँ श्रीलंका इंडिया का टूर का मैं भी अभी खोला है रेट। लेट्स सी की क्या क्या ऑप्शंस है। ईशान किशन है, रोहित है, विराट कोहली है, हसरंगा है, अक्सर मेंडिस, सबके रेट अच्छे हैं, लेकिन मैं मेंडिस पे अभी थोड़ा वेट ही करते हैं। लेट्स सी कि कोई बेहतर विकल्प हो तो ठीक है। अब हम नीचे चलते हैं। असलंका का रेट वन फोर्टी है, Asalanka could be a good option दोस्तों। असलंका का रेट वन फोर्टी है, इवन दसुन शनाका का रेट वन फोर्टी है, बट अगर वो परफॉर्मेंस दे देते हैं तो एकदम बढ़िया दे देते हैं, तो दसुन शनाका, बट लेट्स अवॉइड, ठीक है। हम असलंका के ही चार शेयर मैंने लिए हैं और किसी का शेयर अभी मैं नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। बाय किया मैंने असलंका को चार बार सीरीज वाइज से। कोड आपका फोरकास्ट है डाउनलोड का, फिफ्टी रुपीज़ आपको डाउनलोड करते ही मिल जाते हैं, जिसमें से पचास रुपये आपको बोनस मिलता है। लेकिन अगर आप अपनी के वाई सी कंप्लीट करते हो आपको फिफ्टी रुपीज़ फुल्ली यूजेबल भी देखने को मिल जाएगा आपके अकाउंट में। सो ज़रूर जुड़ जाए फोरकास्ट कोड से, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आने वाले टाइम की बेस्ट एप्लीकेशन नहीं, अभी की बेस्ट एप्लीकेशन है, डाउनलोड ज़रूर कर लो। लास्ट टाइम जब श्रीलंका ने सीरीज़ खेली थी, मैंने ये दो पिक्स करी थी और काफ़ी अच्छा मुनाफा कमाया था। इस हिसाब से आप यहाँ पे अर्निंग कर सकते हो। जैसे India tour of Sri Lanka, India tour of New Zealand में भी मैंने यहाँ पे बेनिफिट कमाया था।
दोस्तों, जब आप अपनी टीम सेलेक्ट करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको काफ़ी माहिर खिलाड़ी मिलेंगे। कुसाल मेंडिस, लोकेश राहुल, ईशान किशन, सदीरा समरविक्रमा। बारी बारी बात करेंगे। सबसे पहले कुसाल मेंडिस आपको ओपनिंग पे भी दिखेंगे, आपको विकेट कीपिंग भी करते दिखेंगे श्रीलंका से। काबिल तारीफ परफॉर्मेंसेज रही हैं इनकी लास्ट ईयर में। दिस इज़ द रीज़न कि श्रीलंका ने एशिया कप में भी यहाँ पे फतेह किया, जीता और बढ़िया किया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक ही विकेट कीपर अगर आप लेना चाहो तो मेंडिस ओपनिंग पे सेफ हैं। अदरवाइज आप अरे यहाँ पे के एल राहुल को भी ले सकते हो जो हमारे बहुत बढ़िया प्लेयर हैं और थ्री डाउन पे आते हैं। डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, विकेट कीपिंग के साथ साथ आपको पॉइंट्स देंगे रन से भी, तो आप डेफिनेटली के एल राहुल को कंसिडर कर सकते हो in your plans. Ishan Kishan लगता नहीं खेलेंगे बिकॉज शुभमन गिल का लगभग ऑल बट कंफर्म्ड है रोहित के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि वो उनके साथ ओपनिंग करेंगे। सो मे बी विकेट कीपिंग का जिम्मा भी राहुल को मिले। सो उस केस में अगर ईशान किशन नहीं खेल रहे, डिस्पाइट उन्होंने पिछले मैच में 210 मारे थे, शॉकिंग है, बट अभी के लिए बाहर है ईशान किशन। समरविक्रमा को मैं नहीं ले रहा हूँ, खेलते हैं तो देखो ये अभी एलपीएल में रिसेंटली सेकंड हाईएस्ट स्कोरर आया लंका प्रीमियर लीग के, बट मैं नहीं ले पाऊंगा, कुसाल मेंडिस ऑलरेडी हैं, उन्हीं के साथ मैं जाऊंगा। ठीक है, मैं बल्लेबाजी पे आ गया हूँ, वहाँ पे हैं मेरे फेवरेट, आपके favourite run machine Kohli, definitely हम इनको टीम में लेंगे। नंबर थ्री पे हैं। देखो हर प्लेयर आउट भी हो सकता है जल्दी, बट विराट कोहली को लेकर टीम में सांस रहती है, राहत रहती है, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। बाकी सामने अगर आप देखोगे दसुन शनाका, ये भैया रिसेंटली बहुत तगड़ी फॉर्म में रहे हैं। दो टी ट्वेंटीज़ में आपने देखा, अगर पहले तो अच्छा किया था, तीसरे में नॉर्मल किया था। लंबे लंबे चौके छक्के लगा सकते हैं, बड़ी पारी खेल सकते हैं, वनडे मैच है, टाइम भी ज़्यादा मिल सकता है। Definitely one to watch out, can help with some overs and also अपनी कवर पे फील्डिंग से एक आधा कैच पकड़ सकते हैं। Surya Kumar Yadav man in form hundred करके आए हैं, लेकिन कहाँ पे टी ट्वेंटी में। क्या man in form in ODI हैं? मैंने आपको स्टैट्स दिखाए थे, एक ही तीस का इनिंग्स था, अब उसके अलावा कुछ खास नहीं था, but Surya Kumar being Surya Kumar Yadav, he is very very important, मैं डेफिनेटली पिक करूंगा। सो, क्या हमें रोहित को पिक करना है या नहीं, ये एक सवाल है, ये एक कंसर्न है। रोहित भैया ने अभी रिसेंटली टी ट्वेंटीज़ में कोई अच्छी नॉक नहीं खेली, पूरा वर्ल्ड कप डिसअपॉइंट किया, लेकिन रोहित का वनडे रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। श्रीलंका को 200, अब आज तक का one day highest score India versus Sri Lanka Rohit Sharma नहीं मारा। वी नो कि वो क्या कर सकते हैं। तो ये चीज़ देखते हुए मैंने रोहित को पिक किया है। मैं दसुन शनाका को फिलहाल नहीं पिक कर रहा, बट डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप इनको जरूर कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं श्रेयस अय्यर की। देखो ये है मैन इन फॉर्म, काफ़ी बढ़िया इन्होंने परफॉर्मेंसेस दी हैं श्रीलंका के सामने, हेड टू हेड में ब्रिलियंट रहे हैं ये, और इनका रिसेंट फॉर्म भी बढ़िया रहा है वनडे में। लेकिन नंबर चार पे जगह अभी सूर्य कुमार के है, तो श्रेयस नहीं खेल पाएंगे। इफ सूर्य नहीं खेलते, this could be a direct replacement in your team, Surya की जगह श्रेयस। निसंका एज ओपनर बहुत बढ़िया रिकॉर्ड रखते हैं, पिछले छः मैचेस में एक बार इनका 130 आया है, दो हाफ सेंचुरीज आई है। Good enough to be in your team, but इनमें से और शनाका में से एक ही ले पाएंगे मैक्सिमम लोग, लोग शनाका पिक कर रहे हैं। I have gone with Pathum Nissanka जो टेक्निकली साउंड है, मुझे लगता है बढ़िया प्लेयर हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं देखूँ अगर शुभमन गिल को ओपनिंग पे आ रहे हैं, हर फॉर्मेट में आप इनको उठा के देख लो, इनका जो सबसे अच्छा रिकॉर्ड रिसेंटली रहा है वो वनडे में रहा है। टी ट्वेंटी के मुकाबले तो कह सकते हो वनडे में अच्छा रिकॉर्ड रहा है, इवन टेस्ट में, बट वनडे में बेहतर रहा है। सो आप शुभमन गिल को डेफिनेटली अपने प्लान्स में रख सकते हो, वनडेज में अच्छा खेला है, गुवाहाटी की विकेट पे अच्छा कर सकते हैं, which is expected to be a good track for batsman, but मैं अभी इनको नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं आगे के प्लेयर भी लेना चाहता हूँ, ऑलराउंडर और बॉलर के भी। ऑलरेडी मेरे पास चार बल्लेबाज हैं। चरित असलंका, भाई बंदा बहुत ग्रेट है, मैं हमेशा इनकी स्टोरी बताता हूँ, ये कहाँ से आए हैं, रिचमंड कॉलेज से, श्रीलंका का one of the best cricketing colleges, जहाँ से आपको बहुत ग्रेट्स मिले हैं उनके, ठीक है, इंक्लूडिंग धनंजय डी सिल्वा, सुरंगा लकमल, ठीक है, ऐसे ऐसे प्लेयर्स। बट आप समझो यार कि असलंका थ्री डाउन आ रहे हैं, इन्होंने पिछला मैच जिताया था श्रीलंका को अफगानिस्तान के सामने, एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे श्रीलंका हार रही थी, वहाँ से अस्सी नबात करके टफ ट्रैक्स पे, ये तो फिर बेहतर ट्रैक है। Definitely one of my players जो मुझे लगता है श्रीलंका के लिए फ्यूचर है, बट कंसिडरिंग कि अभी थ्री डाउन है, इनको लेना मुझे मुश्किल लग रहा है, ऑलरेडी बहुत विकल्प है। अविष्का फर्नांडो वन या टू डाउन पे भी आ सकते हैं, depending on situation, most likely one down आएंगे, बट मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। अशन मंदारा पिछले कुछ वनडेज में आप देखोगे ठीक खेले हैं, एल पी एल में टी ट्वेंटी में अच्छी फोर्टीज़ खेले हैं, बट मैं इनको पिक नहीं करूंगा, ना ही मैं नुवानिंदु फर्नांडो को पिक करूंगा, ठीक है। रिसेंट फॉर्म सबकी मेंशन है, आप जाके देख सकते हो, जो मैंने अभी वीडियो में ऑलरेडी दिखा दी है। Wanindu Hasaranga definitely one of the great bowlers, one day में रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं रहा जितना टी ट्वेंटी, डजेंट मीन अच्छे नहीं है, we all know he is a wicket taker. इनके तीन चार ओवर डेथ के लिए भी रखते हैं, फोर्टी से फोर्टी फाइव में एक दो ओवर करते हैं, कभी कभी एक आधा ओवर लास्ट में भी डाल देते हैं। He is a good enough wicket taker and बल्लेबाजी भी करना जानते हैं। वनिंदु हसरंगा के साथ हार्दिक पांड्या आपको पाँच से छः ओवर दे देंगे वनडे में, आपको बढ़िया बल्लेबाजी दे देंगे थ्री फोर डाउन पे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट प्लेयर है Hardik Pandya, definitely one player जिसको मैं टीम में हमेशा रखता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं से पॉइंट निकाल के दे देते हैं। Axar Patel man in form again, अभी टी ट्वेंटी सीरीज में बहुत अच्छा करके आ रहे हैं, left arm orthodox plus left hand batsman. कह सकते हो जडेजा की इंजरी के बाद अक्षर को काफ़ी ज़्यादा मौके मिले हैं और अक्षर उस पर खरे भी उतरे हैं, ठीक है। बाकी धनंजय डी सिल्वा है, धनंजय डी सिल्वा अच्छी ऑफ ब्रेक बॉलिंग करते हैं, हालांकि इस सीरीज में बॉलिंग कम मिल रही है, राइट आर्म मीडियम पेसर करुणारत्ने हैं। दुनीत वेलालागे हैं left arm orthodox left hand बल्लेबाज, अगर जरूरत लगे श्रीलंका को इनको भी खिलाया जा सकता है। Off break bowler left hand बल्लेबाज वॉशिंगटन सुंदर हैं, अच्छे ऑलराउंडर हैं, स्पिन क्वालिटी अच्छी है, मुझे इनकी बल्लेबाजी भी बहुत अच्छी लगती है। इन चारों में अगर एक प्लेयर जो मुझे पसंद है वो है सुंदर, ठीक है। बट अभी के लिए मैं सिर्फ अक्षर के साथ जा रहा हूँ, मुझे बाकियों के आगे सोचना ही नहीं, अगर खेलेंगे तो सोच के आपको बता दूंगा। डेफिनेटली अक्षर को पिक किया, लेकिन फाइनल अपडेट टेलीग्राम पे देखना, कभी कभी चेंजेस हो जाते हैं तो उस हिसाब से चेंज टीम करनी पड़ सकती है। तो बॉलिंग में कसुन रजीता अच्छी फॉर्म में है, रेगुलरली विकेट्स आ रही हैं, आप कह सकते हो कि डेथ में भी आपको करते दिखेंगे। दिस इज़ वाई मैंने कसुन रजीता को पिक किया, आप चाहो तो किसी और को पिक कर सकते हो, बट मैंने ऑलरेडी बताया I feel he is the safe player here, definitely death में भी बॉलिंग करने वाले हैं। Shami has been in good form, अगर आपने वनडे का देखा होगा तो रेगुलरली इनकी थ्री विकेट्स भी आ रही थी रिसेंट फॉर्म में, मुझे पसंद भी हैं, डेथ में भी बॉलिंग करेंगे इंडिया से, इनको मैंने पिक किया है। श्रीलंका से Theekshana is one spin bowler, you can think कि काफ़ी अच्छे सपोर्ट करते हैं हसरंगा को, ऑफ ब्रेक बॉलर। इंडिया में भले ही उतने लेफ्ट हैंडर ना हो, नीचे अक्सर ज़रूर है, बट फिर भी मुझे लगता है तीक्षणा एक इंपॉर्टेंट बॉलर है, आप ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बुमराह इंजर्ड है, तीसरे ऑप्शन आप पास बन रहे हैं यहाँ पे सिराज, एक आप थर्ड बॉलर के विकल्प पे इनको ले सकते हो, मीडियम पेसर हैं, विकेट टेकर भी हैं। Dilshan Madushanka is left arm fast is always important versus team like India. India के सामने लेफ्ट आर्मर हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। अर्शदीप खेलते हैं तो अर्शदीप के फास्ट बॉलिंग विकल्प है, Yuzi Chahal as leg spinner, fast bowler Umran Malik. तो भैया इंडिया का ही कोई बॉलर मैं उठाने वाला हूँ, अच्छे अच्छे विकल्प है। फेवरेट भी इंडिया डेफिनेटली जीतने को, तो मैं लहीरू कुमारा, प्रमोद मधुशान, जेफरी वेंडर से जो लेग स्पिनर है उन पर उतना ध्यान नहीं दे रहा। चाइनामैन कुलदीप यादव बढ़िया है, बट सबको आप नहीं ले सकते। फिलहाल मेरी टीम में मोहम्मद सिराज है जो मुझे लगता है खेलने वाले हैं। अर्शदीप, उमरान मलिक, चहल, चहल तो खेलने चाहिए वैसे, चहल भी अच्छे विकल्प है, चुपचाप आके दो तीन विकेट ले जाते हैं। आप पिछले देख रहे हो फर्स्ट टी ट्वेंटी में हमने इनको पिक किया, इन्होंने कुछ नहीं किया था, सेकंड और थर्ड में दोनों में विकेट निकाल के गए थे। तो चहल ऐसे ही हैं छुपा रुस्तम, ठीक है। अब सी वी सी की बात करते हैं। सी वी सी के तौर पे वनडे में अच्छी विकेट देखते हुए विराट कोहली को आप टारगेट कर सकते हो। आप ग्रैंड लीग में मे भी रोहित को कैप्टन कर सकते हो, बट स्मॉल लीग में Virat Kohli I suggest more. Hardik Pandya और हसरंगा, ये तीन मेरे हिसाब से बेस्ट विकल्प है। मैंने अपनी कप्तानी ऑलराउंडर वनिंदु हसरंगा को दी है और वाइस कैप्टनसी मैंने दी है विराट कोहली को। मैं एक बार फिर बता देता हूँ, my captaincy is with Wanindu Hasaranga, vice captaincy Virat Kohli. आप इसमें हार्दिक को भी सीवीसी के तौर पे ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प हुई। इफ़ यू थिंक आपको हेल्प हुई है तो घंटी बजी जिंगल जिंगल कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को, तभी तो मजा आएगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओगे तो और बहुत वीडियोस आने वाली है। अभी बीबीएल है, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो मैं नाराज़ हो जाऊंगा और मम्मी से डांट ठा के मैं थक गया हूँ। मम्मी को क्या बताऊँ कि सब्सक्राइब नहीं कर रहे फोरकास्ट फैमिली के लोग, वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं कर रहे, अच्छा नहीं लगता यार। कर लो जल्दी से, फिर मैं जाऊँ।